दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top five best budget smartphones के बारे में, जो आपको अंडर 10,000 में देखने को मिलेंगे। इन स्मार्टफोन्स के बारे में बात करने से पहले इन स्मार्टफोन्स में जो बेसिक क्राइटेरिया होना चाहिए वो है 6.5 इंच की बिग स्क्रीन डिस्प्ले और 5000 mAh की बैटरी और मिनिमम फोर जीबी रैम होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अब थ्री जीबी रैम से काम नहीं चलेगा और सबसे इंपॉर्टेंट परफॉर्मेंस और दोस्तों डुअल या ट्रिपल कैमरा सेटअप होना चाहिए। तो दोस्तों ये बेसिक क्राइटेरिया है, इसके ऊपर ही होना चाहिए और प्राइस दस हजार के नीचे होना चाहिए। तो दोस्तों आप इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आपको top five best budget smartphones के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों नंबर फाइव पर जो फोन आता है वो है realme Narzo 30A। इसके अंदर आपको 6.5 इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगी और Helio G85 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। Helio G85 दस हजार के अंदर काफी बढ़िया प्रोसेसर है। आपको इसमें फोर जी बी रैम और चौसठ जी बी स्टोरेज देखने को मिलेगी। छह हजार एम एच की आपको इसमें बैटरी देखने को मिलेगी और आपको पीछे की तरफ तेरह मेगापिक्सल प्लस दो मेगापिक्सल और फ्रंट साइड में आपको एट मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर देखने को मिलता है। ओवरऑल अगर आप इस फोन के सभी स्पेसिफिकेशन को देखते हो तो डेफिनेटली ये एक बढ़िया फोन है जो हमारी लिस्ट में नंबर पाँच पर आता है। दोस्तों नंबर चार पर जो फोन आता है वो है realme C25s। ये फोन दोस्तों सेम realme Narzo 30A जैसा है, लेकिन इसमें सिर्फ पीछे की तरफ कैमरा तेरह मेगापिक्सल प्लस दो मेगापिक्सल प्लस दो मेगापिक्सल आता है और जबकि realme Narzo 30A में कैमरा तेरह मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का आता है। बाकी सारे स्पेसिफिकेशन सेम है और इसकी प्राइस पाँच सौ रुपये ज्यादा है। ये आपको दस हजार चार सौ निन्यानवे में देखने को मिलता है। दोस्तों अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पर ऑफर्स आते रहते हैं। अगर दोस्तों आप इसे ऑफर में बाय करते हो तो ये आपको दस हजार में मिल सकता है। दोस्तों नंबर तीन पर जो फोन आता है वो है Infinix Hot 11S। इसके अंदर आपको 6.7 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है जो 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आती है। और दोस्तों इसमें आपको MediaTek Helio G88 processor देखने को मिलता है और आपको इसमें फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज मिलती है। पाँच हजार एम एच की आपको इसमें बैटरी देखने को मिलती है और पीछे की तरफ आपको इसमें एक यूनिक डिजाइन में कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। इसमें आपको 50 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल और फ्रंट में आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर देखने को मिलता है। ओवरऑल स्पेसिफिकेशंस की तरफ देखें तो आप डेफिनेटली इस फोन की तरफ देख सकते हो, लेकिन दोस्तों इसमें आपको प्राइस दस ग्यारह हजार के आसपास देखने को मिलेगी। अगर ऑफर्स में आप इस फोन को बाय करोगे तो ये आपको दस हजार में मिल सकता है। अगर आपका बजट है तो आप इस फोन की तरफ देख सकते हो। दोस्तों नंबर दो पर जो फोन आता है वो है Micromax In one, Indian Micromax. क्यों ये दूसरे नंबर पर है? क्योंकि दोस्तों इसका डिस्प्ले फुल एच डी प्लस है। इसमें आपको 6.6 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है और प्रोसेसर आपको हीलियो जी एट्टी मिलता है और फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज मिलती है। पाँच हजार एम एच की आपको बैटरी देखने को मिलती है और अड़तालीस मेगापिक्सल प्लस दो मेगापिक्सल प्लस दो मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और फ्रंट में आपको एट मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर देखने को मिलता है।
दोस्तों हमारी लिस्ट में जो नंबर वन फ़ोन है वो है पोको M3। इसमें दोस्तों आपको 6.5 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है और आपको इसमें स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर मिलता है जो कि सिक्स जी बी रैम के साथ आता है। दोस्तों इसमें आपको सिक्स जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज मिलती है और आपको इसमें छह हज़ार एम एच की पावरफुल बैटरी देखने को मिलती है और पीछे की तरफ आपको अड़तालीस मेगापिक्सल प्लस दो मेगापिक्सल प्लस दो मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और फ्रंट में आपको एट मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर देखने को मिलता है। ओवरऑल अगर आप इसके स्पेसिफिकेशन देखते हैं तो इज टू गुड। दोस्तों अगर आपको एक कंप्लीट ऑलराउंडर फोन चाहिए तो आप डेफिनेटली इस फोन की तरफ देख सकते हो। तो दोस्तों ये थे टॉप फाइव बजट स्मार्टफोन्स जो आते हैं दस हजार के अंदर। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों ऐसी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाएं।